savitribai phule का प्रारंभिक जीवन। savitribai phule का जन्म 3 जनवरी 1831 को नायगांव, वर्तमान में सातारा जिले में एक कृषि परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम खंडोजी नेवसे पाटिल और माता का नाम लक्ष्मी था। वे परिवार की सबसे बड़ी बेटी थीं। उन दिनों की लड़कियों का जल्दी विवाह कर दिया जाता था, इसलिए प्रचलित रीति रिवाजों के बाद नौ वर्षीय सावित्रीबाई की शादी 1840 में बारह वर्षीय ज्योतिराव फुले के साथ हुई। ज्योतिराव एक विचारक, लेखक, सामाजिक कार्यकर्ता और जाति विरोधी सामाजिक सुधारक थे। उन्हें महाराष्ट्र के सामाजिक सुधार आंदोलन के प्रमुख आंदोलनकारियों में गिना जाता है। savitribai phule की शिक्षा उनकी शादी के बाद शुरू हुई। यह उनके पति थे जिसने savitribai phule को सीखने और लिखने के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने एक सामान्य स्कूल से तीसरी और चौथी की परीक्षा पास की, जिसके बाद उन्होंने अहमदाबाद में एम एस फरार्स इंस्टीट्यूट में प्रशिक्षण लिया। ज्योतिराव अपने सभी सामाजिक प्रयासों में सावित्रीबाई के पक्ष में दृढ़ता से खड़े रहते थे। savitribai phule का महिला शिक्षा और सशक्तिकरण में भूमिका। पुणे, उस समय पूना बोला जाता था, तो पुणे में लड़कियों के लिए पहला स्वदेशी स्कूल 1848 में ज्योतिराव और सावित्रीबाई के द्वारा शुरू किया गया था। परंतु इनके इस कदम के लिए परिवार और समुदाय के लोगों दोनों का समाज द्वारा बहिष्कार कर दिया गया था। लेकिन फुले दंपति को एक दोस्त उस्मान शेख और उनकी बहन फातिमा शेख ने आश्रय दिया था, जिन्होंने स्कूल शिक्षा शुरू करने के लिए अपने परिसर में फुले को स्थान भी दिया था। सावित्रीबाई स्कूल की पहली शिक्षिका थी। ज्योतिराव और सावित्रीबाई ने बाद में मंगल और महार जातियों के बच्चों के लिए स्कूल शुरू किए, जिन्हें अस्पृश्य व अछूत माना जाता था। वर्ष अठारह सौ बावन में तीन स्कूल फुले द्वारा चल रहे थे। उस वर्ष 16 नवंबर को ब्रिटिश सरकार ने फुले परिवार को शिक्षा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया, जबकि सावित्रीबाई को सर्वश्रेष्ठ शिक्षा का नाम दिया गया। उस वर्ष उन्होंने महिलाओं के बीच अपने अधिकार, गरिमा और अन्य सामाजिक मुद्दों के बारे में जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से महिला सेवा मंडल भी शुरू किया। वह विधवाओं के बाल मुंडवाने के मौजूदा परंपरा का विरोध करने के लिए मुंबई और पुणे में नाई की हड़ताल आयोजित करने में भी सफल रही थी।
फुले द्वारा संचालित सभी तीन स्कूलों को अठारह तक बंद कर दिया गया था। इसके कई कारण थे, जिसमें अठारह के भारतीय विद्रोह के बाद स्कूल प्रबंधन समिति से ज्योतिराव के इस्तीफा और समाज द्वारा पीड़ित समुदाय के लोगों को भी शिक्षित करने का आरोप फुले दंपति पर लगा। एक वर्ष बाद सावित्रीबाई ने 18 स्कूल खोले और विभिन्न जातियों के बच्चों को पढ़ाया। सावित्रीबाई और फातिमा शेख ने महिलाओं और साथ ही अन्य लोगों को कमज़ोर जातियों को पढ़ाना शुरू किया। इसे कई लोगों द्वारा अच्छी तरह से नहीं लिया गया था, विशेष रूप से पुणे की ऊपरी जाति जो दलित के खिलाफ थी। सावित्रीबाई और फातिमा शेख को स्थानीय लोगों ने धमकी दी थी और उन्हें सामाजिक रूप से परेशान और अपमानित किया गया था। जब वह स्कूल की ओर चली गई तो सावित्रीबाई पर गाय का गोबर, मिट्टी और पत्थरों को फेंका गया। हालाँकि इस तरह के अत्याचार अपने लक्ष्य से निर्धारित सावित्रीबाई को हतोत्साहित नहीं कर सके और सावित्रीबाई और फातिमा शेख बाद में सगुनाबाई से जुड़ गए, जो अंततः शिक्षा आंदोलन में अग्रणी बनी। इस बीच 1855 में फुले जोड़ों द्वारा कृषिविद और मजदूरों के लिए एक रात्रि विद्यालय भी खोला गया, ताकि वे दिन में काम कर सके और रात में स्कूल जा सके। स्कूल छोड़ने की दर की जाँच करने के लिए सावित्रीबाई ने स्कूल जाने के लिए बच्चों को वजीफ़ा यानी वेतन देने की प्रथा शुरू की। वह उन युवा लड़कियों के लिए एक प्रेरणा बनी रही जिन्हें उन्होंने पढ़ाया था। उन्होंने उन्हें लेखक लेखन और पेंटिंग जैसी गतिविधियों के लिए प्रोत्साहित किया। सावित्रीबाई के मुक्ता साल्वे नामक छात्र द्वारा लिखे गए निबंधों में से एक इस अवधि के दौरान दलित स्त्रीवाद और साहित्य का चेहरा बन गया। उन्होंने शिक्षा के महत्व पर माता पिता के बीच जागरूकता पैदा करने के लिए नियमित अंतराल पर अभिभावक शिक्षकों बैठकों आयोजित आयोजित की, मतलब कि जो पेरेंट्स टीचर मीटिंग होती है वह आयोजित की, ताकि वे अपने बच्चों को नियमित रूप से भेज सकें। वर्ष अठारह में ज्योतिराव और सावित्रीबाई ने एक देखभाल केंद्र की शुरुआत की, जिसे बाल हत्या प्रतिभानक गृह कहा जाता है, जो संभवतः भारत में स्थापित की गई पहली ऐसी संस्था थी जो गर्भवती ब्राह्मण विधवाएँ और बलात्कार पीड़ित अपने बच्चों को सुरक्षित स्थान पर रख सके। इस प्रकार विधवाओं की हत्या को रोकने के साथ साथ शिशु हत्या की दर को कम किया जा सके। अठारह में ज्योतिराव और सावित्रीबाई काशीबाई नामक एक ब्राह्मण विधवा से एक बच्चा गोद लिया और इस प्रकार समाज के प्रगतिशील लोगों को एक मजबूत संदेश प्रस्तुत किया। यह दत्तक पुत्र यशवंत राव बड़े होकर डॉक्टर बने। ज्योतिराव ने विधवा पुनर्विवाह की वकालत की। सावित्रीबाई ने बाल विवाह और सती प्रथा जैसी सामाजिक बुराइयों के खिलाफ अनेक प्रयास किया।
दो सबसे संवेदनशील सामाजिक मुद्दे जो धीरे धीरे महिलाओं के अस्तित्व को कमज़ोर कर रहे थे, उन्होंने बाल विधवाओं को शिक्षित और सशक्त बनाकर मुख्यधारा में लाने का भी प्रयास किया और उनके पुनर्विवाह की वकालत की। इस तरह की खोज रूढ़िवादी उच्च जाति के समाज से मजबूत प्रतिरोध के साथ भी हुई। सावित्रीबाई ने छुआछूत और जाति प्रथा के उन्मूलन में अपने पति के साथ मिलकर काम किया, जो निचली जातियों के लोगों के लिए समान अधिकारों को प्राप्त करने और हिंदू पारिवारिक जीवन में सुधार के लिए काम किया। दंपति ने एक युग के दौरान अछूतों के लिए अपने घर में एक कुआँ खोला, जब एक अछूत की छाया को अशुद्ध माना जाता था और लोग प्यासे अछूतों को पानी की पेशकश करने के लिए अनिच्छुक थे। सावित्रीबाई फुले की मृत्यु। सावित्रीबाई के दत्तक पुत्र यशवंत राव ने एक डॉक्टर के रूप में लोगों की सेवा करना शुरू किया। जब अठारह में बुलेसोनिक प्लेग महामारी ने नालसोपारा और महाराष्ट्र के आसपास के इलाकों को बुरी तरह प्रभावित किया तो साहसी सावित्रीबाई और यशवंत राय ने बीमारी से संक्रमित रोगियों का इलाज करने के लिए पुणे के बाहरी इलाके में एक क्लिनिक खोला। वह इस महामारी से पीड़ितों को क्लिनिक में ले आती, जहां उनका बेटा उन रोगियों का इलाज करता था। रोगियों की सेवा करते हुए वह खुद भी इस बीमारी की चपेट में आ गई और 10 मार्च अठारह को सावित्रीबाई का निधन हो गया। समाज की सदियों पुरानी बुराइयों पर अंकुश लगाने और उसके द्वारा छोड़ी गई अच्छी सुधारों की समृद्ध विरासत में सावित्रीबाई का अथक प्रयास पीढ़ियों को प्रेरित करता है। अठारह सौ तिरासी में सॉरी उन्नीस सौ तिरासी में पुणे सिटी कॉरपोरेशन द्वारा उनके सम्मान में एक स्मारक बनाया गया था। इंडिया पोस्ट ने 10 मार्च उन्नीस को उनके सम्मान में एक डाक टिकट भी जारी किया था। और 2015 में पुणे विश्वविद्यालय का नाम बदलकर उनके नाम पर सावित्रीबाई फुले पुणे विश्वविद्यालय कर दिया गया था। और सर्च इंजन गूगल ने 3 जनवरी 2017 को गूगल डूडल के साथ उनकी एक सौ छियासीवीं जयंती मनाई थी। सावित्रीबाई फुले पुरस्कार महाराष्ट्र में महिला समाज सुधारकों को प्रदान किया जाता है।